हालो फ्रेंड एक बार स्वागत हैं हमारे यूटूब चैनल पे तो फ्रेंड जैसा कि आज हम बात करते हैं कि ट्रांसफार्मर में कितने हो यह पहला होता है आला से और दूसरा होता हैं को परलसे है कि Link Subway Series चुंश दूनों से समक्राइब करने वाले कि आइरेन लोसेज किसा को बोलते हैं और Jucare आइरन लोसेज है, आइरन लोसेज को भी हम क्या बोलते हैं, कोर लोसेज भी बोलते हैं, इसको कोर लोसेज भी बोलते हैं, कहें कहें पूछ देता है कि जैसे आइरन लोसेज क्या होते हैं, किसको बोलते हैं, और कोर लोसेज किसको बोलते हैं, तो फ्रेंड को इसमें कन्फ्य कुझ होने की बात नहीं है दोनों एक ही है एक और लोस और और बारे में बात करते हैं चलिए जैसा देख रहे हैं कि यह हमारा क्या है और लोस को निकालने के लिए हमने कि एक सरकीट ड्रॉड किया हुआ है जैसे देख और एक यह तो जैसे वारे शाइड है तो जैसे क्न के रेडी हो जाता है जब चौपर लोस करने के लिए क्या करते हैं हम इसके simpler प्राइमरी साइड को ओपन कर देते हैं और से केंडरी साइड में जिदर कम वोल्टेज साइड रहता है और इसको क्या है प्राइमरी साइड को ओपन कर देते हैं जिससे क्या हो जाता है कि यह ओपन रहेगा तो इसके कोर में जो है यानि इसके यह जो देख रहे हैं यह कोर मे क्या है flux हमेशा घुमती रहती है flux घुमती रहती है जिससे कारण क्या हो जाता है इसमें iron lossage का पता चलता है तो यह क्या है इधर क्या है एक auto transformer रहता है तो इधर से हम voltage inject करते हैं यानि देते हैं और यह क्या है watt meter इसके सर्किट में लगा रहता है तो वाट मीटर इसके सर्किट में लगा रहता है यह एंपियर मीटर इसके सीरीज में लगा रहता है याद रहे कि आपको ओपन सर की टेस्ट ओपन सर की टेस्ट इसका करते हैं पर्फर्मेंस करते हैं तो ओपन सर की टेस्ट में क्या हो जाता है कि आरन लोसेज के लेते हैं को पर लोसेज तो बिल्कुल होता है नहीं है क्यों को पर लोसेज को हम आगे बात करते हैं को पर लोसेज कैसे चेक करते हैं तो फ्रेंड ऐसे iron losses का इस्तामाल करते हैं इसके अंदर भी iron losses के अंदर भी दो तरह के लोसेज होते हैं उसको हम अगले वीडियो में बात करेंगे वरना वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा जो AD current losses और अपना हिस्टेर्सिस लोसेज होते हैं उसके भी कैलकुलेशन हम पूरा आगले वीडियो में बनाएंगे और फिरेंड हम दूसरा बात करते हैं कि कोपर लोसेज कोपर लोसेज किसी भी ट्रांसफार्मर का जब टेस्ट किया जाता है तो कोपर लोसेज को ग्याद करने के लिए क्या होता है सोट सरकीट टेस्ट किया जाता है तो जैसा कि यह देख रहे हैं कि मैंने एक सरकीट डरा किया है यह ट्रांसफार्मर का कोर है यह इसके प्राइमरी साइड में वोल्टेज इंजक्ट करना हो सेकेंडरी साइड को क्या करना है यह अपना सोट करके रख दिया और स्वाट करके ही ग्याद किया जाता है ताकि copper lossage हमें पता चले और फ्रेंड copper lossage इसलिए होता है कि जब हम इसके primary side पर क्या करें voltage inject करेंगे तो इसके core में क्या हो जाएगा इसके core में EMF induced हो जाएगा और जिसके क्या हो जाएगा secondary पर हम लोड जब डालेंगे तो इसके अंदर से current चलने लगा तो फ्रेंड copper lossage का मतलब यह होता है कि जो इसके अंदर winding किया जाता है तो उसके अंदर कितना lossage होता है उसी का reading लिया जाता है तो उसी को यह जो वाट मीटर लगा रहता है यह वाट मीटर जो लगा है वह reading बताता है कि इतना lossage है और इसमें iron lossage को बिल्कुल 9 के बराबर बिल्कुल ही नहीं होता है इसलिए उसको निगलेट कर दिया जाता है छोड़ दिया जाता है आपको यह याद रखता है यानि जब कॉपर लोसेज का परफर्फर्मेंस करते हैं यह बस आपको ध्यान रखना है तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही तो फ्रेंड हम अगला वीडियो लाएंगे कि यानि हिस्टेर्सिस लौसेज और Edie Current Losses को कैसे कम किया जाता है क्या तरीका है कम करने का किस कारण से ओध़ जाता है और किस कारण से घट जाता है तो फ्रेंड उसका benefit क्या है advantage क्या है disadvantage क्या है उसके बारे में एक वीडियो बनाएंगे तो फ्रेंड हमारी वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताईए फ्रेंड आप से रिक्वेस्ट है कि यदि चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए